ड्रामा के स्टार्ट में हम हमारी हीरोइन को देखते हैं, जिसका नाम जी होता है, जो कि एक स्कूल में इंटरव्यू के लिए आती है। स्कूल की डीन जिसका नाम जैन होता है, वो जी का रिज्यूमे देखकर कहती है कि आपका रिज्यूमे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आप किसी अच्छी जॉब के लिए अप्लाई क्यों नहीं करती हो। जी कहती है कि मुझे बच्चों को पढ़ाना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, तो प्लीज़ आप मुझे ये जॉब दे दीजिए। और यहाँ पर जी अपने पास की बातें याद करने लगती हैं, जहाँ पर वो अपने हस्बैंड लियांग को कॉल करती है, जो कि एक लड़की के साथ होता है, जो कि कोई और नहीं बल्कि जैन ही होती है। जी लियांग को बताती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और हमारे तो जुड़वा बच्चे आने वाले हैं। तभी जैन लियांग का फ़ोन लेकर फेंक देती है और कहने लगती है कि मेरे सामने उससे बात मत किया करो। उन दोनों को साथ में जी भी देख लेती है, जो देखकर जी को तो काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है और वो रोड क्रॉस करने लगती है। तभी उसका एक्सीडेंट हो जाता है और वो अपने बच्चों को बचाने के लिए लोगों से कहने लगती है। यहाँ पर लियांग भी देखने वाला था कि किसका एक्सीडेंट हुआ है, लेकिन जैन उसका हाथ पकड़ कर ले जाती है और वो जी को देख नहीं पाता है। वो लोग जा रहे होते हैं, तभी जैन के पास एक मैसेज आता है, मतलब कि ये एक्सीडेंट जैन नहीं करवाया था। प्रेजेंट में जी जैन के सामने बैठकर सोच रही होती है कि तुम्हें मुझे पहचान लेना चाहिए, मैं यहाँ पर तुम्हें बर्बाद करने आई हूँ। और वो फिर से पास की बातें याद करती हैं, जिसमें जी एक्सीडेंट के बाद हॉस्पिटल में होती है। तभी लियांग उसके पास आता है। डॉक्टर उसे बताता है कि तुम्हारी वाइफ की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और दोनों बच्चे भी मर चुके हैं। लियांग जाकर उसे सॉरी कहने लगता है। जी कहती है कि तुमने ही हमारे बेबीज़ को मार दिया है। लियांग बताता है कि तुम जैसे समझ रही हो वैसा कुछ भी नहीं है। जैन कंपनी में न्यू असिस्टेंट है। मैं उस दिन क्लाइंट के साथ था और नशे में था। मुझे नहीं पता कि मैं कैसे कब उसके बिस्तर पर पहुंच गया। मैंने सोचा कि मैं इस सबको खुद ही कॉल कर सकता हूं और मैंने उससे बात की। उसने मुझसे प्रॉमिस किया था कि अगर मैं उसके बॉयफ्रेंड के सामने तीन महीने तक दिखावा करूंगा तो वो किसी को कुछ नहीं बताएगी। और अब हम लोग अलग हो चुके हैं, मेरा भरोसा करो। लेकिन जी उसकी कोई बात नहीं सुनती और कहती है कि मैं तुमसे नफरत करती हूँ। तभी लियांग के फ़ोन पर एक मैसेज आता है, जिसे देखकर वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और वहाँ से चले जाता है। नेक्स्ट सीन में जी को लियांग को आवाज़ लगाते हुए देखते हैं। तभी उसे पता चलता है कि जैन ने लियांग को धोखा दिया है। जैन ने उसकी कंपनी के सारे शेयर्स, सारे पैसे छीन लिए हैं और उसकी कंपनी पर बाहर की कंपनी से कर्ज भी लिया है, जिसकी वजह से लियांग हॉस्पिटल के टेरेस से कूद कर सुसाइड कर लेता है। और जी भी ये सब कुछ देखकर बेहोश हो जाती है। अब प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर जी कहती है कि मैं क्लास ए में जाना चाहती हूँ क्योंकि वहाँ के बच्चे बहुत अच्छे हैं। एक्चुअल में तो क्लास ए में जाने का उसका रीज़न होता है कि क्लास ए में जैन का बेटा भी पढ़ता था, जिससे पहले ही जी मिल चुकी थी। जी सोचती है कि तुमने मेरी फैमिली बर्बाद की है, अब मैं तुम्हारी फैमिली बर्बाद कर दूंगी। जिसके बाद जैन के हस्बैंड को दिखाया जाता है, जिसका नाम सिउचन होता है। सिउचन जैन से कहता है कि तुमने सिगरेट पी है, मैं चाहता हूँ कि तुम हमारे बच्चे के लिए अच्छी रोल मॉडल बनो। अगर तुम सिगरेट पीना नहीं छोड़ सकती तो अपनी नौकरी छोड़ दो और घर बैठकर हमारे बच्चे की देखभाल करो। ये बोलकर वो चला जाता है, लेकिन जियान तो फिर से सिगरेट पीने लगती है। जी उन लोगों को टेलीस्कोप से देख रही होती है।
हम देखते हैं कि जी ने अपनी वॉल पर बहुत सी पिक्चर्स लगा रखी थी, जिसमें से वो शिवचैन की पिक्चर उठाती है और कहती है कि मेरे सबसे पहले शिकार तुम बनोगे। जैसे जैन ने मेरी फैमिली को छीना है, वैसे ही मैं उसकी फैमिली को छीन लूँगी, इनको सबसे अलग कर दूंगी। नेक्स्ट सीन में जी शिवचैन के घर के बाहर खड़ी होती है, तभी वहाँ पर शिवचैन आ जाता है और पूछता है कि तुम कौन हो और तुम अंदर कैसे आए। तभी जी का हेयर रिबन हवा में उड़कर शिवचैन के पैरों में गिर जाता है। जी उसे उठाने के लिए जाती है, लेकिन शिवचैन उसका हाथ पकड़कर धक्का दे देता है, जिससे वो नीचे गिर जाती है और वो अपने हाउसकीपर को आवाज़ लगाने लगता है। लेकिन तभी वहाँ पर शिवचैन का बेटा आ जाता है, जिसका नाम जिंगसी होता है। जिंगसी आकर अपने डैड को बताता है कि ये मेरी न्यू टीचर हैं। अब शिवचैन जी को उठाता है और उसे सॉरी कहने लगता है। जी भी उसे माफ़ कर देती है और कहती है कि क्या आप एक घंटे के बाद मेरे स्कूल में आकर मिलेंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर न्यू हूँ और हर बच्चे के पेरेंट्स से मिलना चाहती हूँ। तो शिवचैन कहते हैं कि ठीक है, और जी जिंगसी को अपने साथ लेकर चली जाती है, जिसके बाद वो उसे एक लॉकेट पहनाती है और उसे लॉकेट पहनाते हुए यहाँ पर जैन ने भी देख लिया होता है। तो वो अपने एक आदमी को कॉल करके जी के बारे में पता करने के लिए कहती है। इधर जी जिंगसी को अपने साथ ले जाती है, जिसके बाद जैन को जी के बारे में सब कुछ पता चल जाता है कि वो लियांग की वाइफ है। अब जैन जल्दी से जिंगसी को ढूंढते हुए उसके क्लासरूम में जाती है, लेकिन जिंगसी अपनी क्लासरूम में नहीं होता है। अभी जैन वहाँ पर बैठे स्टूडेंट से पूछती है कि मेरा बेटा कहाँ पर है। वो लोग बताते हैं कि वो टीचर जी के साथ गया हुआ है। जो जानकर जैन को तो काफ़ी गुस्सा आता है और वो अपने कुछ आदमियों के साथ जी को ढूंढने लगती है। तभी वहाँ पर उसे एक सीक्रेट रूम का पता चलता है, जिसके अंदर जी और जिंगसी होते हैं। यहाँ पर जी के हाथ में एक सीजर होती है, जिसे लेकर वो जिंगसी के पास जा रही होती है। तभी वो अपनी पुरानी बातों के बारे में सोचने लगती है और सोचती है कि वो पहली बार कैसे जिंगसी से मिली थी। एक्चुअल में जी जिंगसी को मारना चाह रही होती है, इसीलिए उसके हाथों में सीजर होती है। लेकिन एक अच्छा इंसान कभी भी किसी की जान नहीं ले पाता, इसीलिए वो उससे बातें करने लगती है और कहती है कि तुम्हें अच्छे और बुरे में अंतर करना सीखना होगा, क्योंकि तुम बहुत ही अच्छे हो। अभी वहाँ पर जैन आ जाती है। जैन आकर जी को धक्का दे देती है और अपने बेटे को देखने लगती है और वो जी को धमकाने लगती है कि मैं तुम्हें बताती हूँ कि मैं कितनी बुरी हूँ। और वो एक आदमी को जी के साथ बदतमीजी करने के लिए कहती है। उनमें से एक टीचर उन्हें रोकने की भी कोशिश करती है और कहती है कि चेयरमैन शिवचंद को पता चल जाएगा, तो जैन उसे थप्पड़ लगा देती है और उसे चुप करवा देती है। कहती है कि मैं किसी से नहीं डरती, मेरे इस कॉलेज में फिफ्टी परसेंट शेयर है और उसके ट्वेंटी परसेंट। लेकिन तभी वहाँ पर शिवचंद पहुँच जाता है और कहता है कि यहाँ पर ये सब कुछ क्या चल रहा है। वो आकर जी को उठाता है और अपने आदमियों से कहता है कि सबके मोबाइल चेक करो, अगर किसी के मोबाइल में कोई पिक्चर है तो उसे डिलीट कर दो। शिवचंद जैन को बताता है कि दो दिन बाद हमारे कॉलेज की दसवीं एनिवर्सरी है, तुम्हें पता भी है वहाँ पर कितने मीडिया वाले होंगे। जैन उसे बताने लगती है कि जी ने हमारे बेटे को किडनैप किया है। जी कहती कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, मैं तो बस जिंगसी को घुमाने के लिए लाई थी। यहाँ पर शिवचंद जी से सॉरी कहने लगता है और उसे कॉलेज का हेड भी बना देता है। जैन जी के ऊपर अपना क्रेडिट कार्ड फेंक कर मारती है और कहती है कि जाओ उससे अपनी इज्जत खरीद लो। अब जी वहाँ पर सोच रही होती है कि मैंने इन सबको अपने प्लान में फांस लिया है, एक्चुअल में ये सब कुछ जी का ही प्लान होता है। नेक्स्ट सीन में सिउचन एक क्लासरूम में आता है जहाँ पर जी होती है। वो आकर जी से सॉरी कहने लगता है कि आज जो कुछ भी हुआ काफ़ी बुरा हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। नेक्स्ट सीन में जैन को दिखाया जाता है जो कि जी के घर के बाहर खड़ी होकर किसी से फ़ोन पर बात करती है। देन कहती है कि जी मुझे हराना तुम्हारे लिए इतना आसान नहीं होगा, अब मैं तुम्हें बताऊंगी कि मैं कौन हूँ। जैन जी के घर में घुस जाती है और उसके घर को सर्च करने लगती है। यहाँ पर उसे एक picture मिलती है जिसे वो जला देती है। इधर क्लासरूम में जी स्यूचन से पूछती है कि तुम अपनी वाइफ को कैसे समझते हो। वो कहता है कि जैन एक अच्छी वाइफ है, लेकिन उसमें थोड़ी सी कमियां हैं, वो जिंगसी पर ध्यान नहीं दे पाती है। अब जी उसे एक वीडियो दिखाती है जो कि उसी के घर की होती है। नेक्स्ट सीन में इधर जी के घर का डोर ओपन होता है। उन लोगों को लगता है कि शायद जी आ गई, लेकिन वहाँ पर स्यूचन आया होता है और वो जैन से कहने लगता है कि मैंने तुम्हें बताया था ना कि दो दिन के बाद दसवीं एनिवर्सरी है, तुम कोई परेशानी खड़ी मत कर देना। तभी वहाँ पर बहुत सारे मीडिया वाले भी आ जाते हैं जिन्हें कि जी ने भेजा था। जैन तो मीडिया को देखकर तुरंत वॉल पर लगी पिक्चर्स हटाने लगती हैं। यहाँ पर स्यूचन जी की बातों को याद करता है जहाँ पर जी ने उसे बताया था कि तुम्हारी वाइफ एक बहुत ही झूठी लड़की है। स्यूचन उसे पूछने लगता है कि तुम्हारे यहाँ पर आने का मकसद क्या है, आखिर तुम करना क्या चाहती हो, और जी को धक्का देकर यहाँ पर आ गया था। अब प्रेजेंट में रिपोर्टर स्यूचन और जैन से पूछने लगते हैं कि हमें पता चला है कि आप बिना टीचर जी की इजाज़त के उनके घर में घुस गए हैं। स्यूचन वहाँ पर चुप रहता है, सिर्फ इतना कहता है कि इसका जवाब मेरा वकील देगा। लेकिन जी उन लोगों को बताती है कि तीन दिन बाद हमारे कॉलेज की दसवीं एनिवर्सरी है जिसमें आप सब लोगों को आना चाहिए और अपने सवाल पूछने चाहिए, क्योंकि जी दुनिया वालों के सामने उनका असली चेहरा लाना चाहती थी। जिसके बाद स्यूचन जैन को घर पर लेकर आता है जहाँ पर जैन उससे कहने लगती है कि ये कोई मामूली लड़की नहीं है, बहुत ही ज़्यादा तेज है, वो हमसे बदला लेना चाहती है। जैन पूछता है कि किस चीज़ का बदला, तो वो चुप हो जाती है और कुछ नहीं बताती है। देन स्यूचन उसे कहने लगता है कि तुमने मुझे धोखा दिया है, मैंने तुम्हारी वो picture देखी थी जिसमें तुम वेटर की ड्रेस में थी और तुमने मुझे बताया नहीं कि तुमने कभी वेटर की भी जॉब की थी। जैन उससे कहती है कि मैं पूरी कोशिश करूंगी कि ये बात किसी को भी बाहर पता ना चले। स्यूचन कहता है कि हाँ यही तुम्हारे लिए अच्छा होगा। जिसके बाद जैन मिस्टर जाओ को कॉल करती है। नेक्स्ट सीन में जी जिंगसी को एक झूले पर झुला रही होती है। जिंगसी कहता है कि जो लोकेट आपने मुझे दिया था वो गिर गया है। जी उसे उठाने के लिए जाती है, तभी वहाँ पर जैन आ जाती है और उसके हाथ पर पैर रख देती है। जैन के साथ दो औरतें भी रहती हैं, वो जी को पकड़ लेती है और उसे परेशान करने लगती है। तभी जैन उसकी वीडियो बना लेती है और कहती है कि अगर तुम अब भी मेरे सामने आई तो मैं तुम्हें मौत से भी बदतर ज़िंदगी जीने पर मजबूर कर दूंगी, और उसे लास्ट वार्निंग देने लगती है और उन औरतों के साथ उसे वहाँ से भेज देती है। तभी यहाँ पर जिंगसी अपनी मॉम के पास आता है। जैन उसे बताती है कि तुम्हारी टीचर तो अपने घर चली गई है और वो जिंगसी को लेकर आ जाती है। इधर जी उन दोनों औरतों को चकमा देकर भाग आती है और वो स्यूचन के ऑफिस में आ जाती है और एक सोफे पर बैठकर अपने हाथ पर मेडिसिन लगा रही होती है। तभी वो सोचती है कि मुझे स्यूचन को बहकाना चाहिए। तभी वहाँ पर स्यूचन ऑफिस में आ जाता है और जैसे ही डोर ओपन करता है तो उसे गिरने का नाटक करने लगती है।
स्यूचन तो समझ जाता है और कहता है कि नाटक करना बंद करो। जी उसे बताती है कि तुम्हारी वाइफ मेरे पास दो औरतों को लेकर आई थी और उसने ये सब कुछ किया है। और स्यूचन से अपने आप को उठाने के लिए कहती है तो स्यूचन उसे उठा लेता है और बिठाता है। जी उसे बहकाने के लिए उसे मेडिसिन लगाने के लिए कहती है। तो स्यूचन उससे कहता है कि तुमने तीसरी बार मुझे बहकाने की कोशिश की है, तभी वहाँ पर जैन आ जाती है। लेकिन उससे पहले स्यूचन जी को अपनी टेबल के नीचे छिपा देता है। यहाँ पर जैन स्यूचन को आकर कहती है कि क्या तुम अभी भी मुझसे नाराज़ हो? मेरे ख्याल से अब तुम्हें जी को निकाल देना चाहिए। स्यूचन कहता है कि ये कोई बात नहीं हुई कि मैं उसे निकाल दूँ, उसे निकालने के लिए कोई रीज़न भी तो होना चाहिए। जैन कहती है कि उसने ही हमारे बच्चे को किडनैप किया था। वो कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है। तो जैन वहाँ से चली जाती है। बस जी स्यूचन से कहने लगती है कि तुमने मेरा साथ दिया, उसके लिए थैंक यू. और वो भी वहाँ से चली जाती है। जी जा रही होती है तभी उसके पास जैन आ जाती है। उसके साथ दो पागल औरतें भी होती हैं कि जी को पकड़ने वाली होती है। तभी वहाँ पर जिंगसी आ जाता है। जिंगसी को देखकर जैन उन दोनों को वापस भेज देती है और वो जी को भला बुरा सुनाकर जिंगसी को अपने साथ लेकर चली जाती है। जिसके बाद जैन स्यूचन के ऑफिस में पहुंचती है और उससे बातें करने लगती है और दोनों रोमांस करने लगते हैं। उन लोगों को जी भी देख लेती है और उसे तो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है, क्योंकि वो तो चाहती नहीं थी ना कि दोनों हस्बैंड वाइफ साथ में खुश रहे। तो वो जैन की फ़ोटो के सामने जाकर उसे बेकार कर देती है और कहती है कि धीरे धीरे मैं तुम सबको बर्बाद कर दूंगी। नेक्स्ट डे जैन के पास एक कॉल आती है जिससे उसे पता चलता है कि जी की वो वीडियो वायरल हो गई है जिसमें हमने उनके साथ बुरा बिहेव किया था। जो देखकर जैन तो हैरान हो जाती है। जैन जी को स्कूल में लेकर जाती है जहां पर मीडिया वाले उससे उस हादसे के बारे में सवाल करने लगते हैं। लेकिन जैन बताती है कि टीचर जी के साथ मेरा व्यवहार काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, वह वीडियो तो हमने सिर्फ नाटक के लिए बनाई थी, हम दोनों तो बेस्ट फ्रेंड हैं। जिसके बाद जैन एक रूम में होती है जहां पर टीचर जून जैन के पास जी को पकड़ कर लाता है और कहता है कि इनकी सेवा करो। जी उसके हाथों पर मॉइस्चराइजर लगाने लगती है और सोचती है कि ये हाथ तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, लेकिन इन हाथों ने किसी का खून किया है। जी अपने हस्बैंड लियांग के बारे में सोचने लगती है और तभी वहाँ पर जी एक ब्लेड को उठाती है जिसे देखकर जैन तो डर जाती है। जी उस ब्लेड को उसके हाथों पर फेरने लगती है। जैन अपना हाथ खींच लेती है। देन जी वहाँ से जा रही होती है। यांग जून से कहती है कि इसे कहीं जाने मत देना। जो सुनकर जी जल्दी से अपने फ़ोन से किसी को मैसेज कर देती है। जिसके बाद पियानो कंपटीशन होता है जहाँ पर जैन आकर पियानो बजाने लगती है और इधर जून जी को एक कुर्सी से बांध देता है और पियानो कंपटीशन में जाने नहीं देता है। लेकिन तभी वहाँ पर स्यूचन आ जाता है और आकर जी के हाथ खोल देता है। स्यूचन वहाँ पर इसलिए आया था क्योंकि जी ने उसी को मैसेज किया था। अब इधर जी और स्यूचन जो भी बातें कर रहे होते हैं वो सारी बातें जैन को एक एयरबड से सुनाई दे रही होती है। वो पियानो बजा रही होती है और उनकी बातें सुन रही होती है। अभी उसके हाथों से खून आने लगता है। अब थोड़ी देर बाद जैन वहाँ से उठकर चली जाती है और वो रूम में जाकर उन दोनों को एक साथ देख लेती है। जैन को उन्हें देखकर बहुत ही बुरा लगता है। जैन जी का हाथ पकड़कर स्टेज पर खींचकर ले आती है जिससे जी गिर जाती है। वहाँ पर बैठे लोग भी सोचने लगते हैं कि यहाँ पर ये क्या चल रहा है। जैन अपने पियानो में से एक ब्लेड निकालती है जिसके कारण उसके हाथों से खून आने लगा था। जैन कहती है कि मेरे पियानो में ये ब्लेड टीचर जी ने रखा है।
तभी वहाँ पर गार्ड आकर जी को पकड़ लेते हैं। जी कहती है कि तुम्हारे पास क्या सबूत है कि ये प्लेट मैंने रखा है। जैन उससे कहती है कि बहस करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने तुम्हें खुद अपनी आंखों से इसे रखते हुए देखा था, आखिर तुम मुझसे इतनी नफरत क्यों करती हो। तभी वहाँ पर बैठे हुए रिपोर्टर्स भी खड़े हो जाते हैं और जैन से क्वेश्चन करने लगते हैं कि क्या तुम्हारे पास कोई सबूत है। अगर तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है तो तुम किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगा सकती, इसलिए इसे जाने दो। जैन कहती है कि ये मेरा हाथ कटा हुआ है, क्या ये सबूत नहीं है? और कहने लगती है कि मुझे रोकने की किसी में हिम्मत नहीं है। लेकिन तभी वहाँ पर स्यूचेन आ जाता है और उन लोगों को रोक लेता है। वो कहता है कि ये कोई ठोस सबूत नहीं है और वो जी को वहाँ से भेज देता है। स्यूचेन जैन से कहता है कि यहाँ पर कोई तमाशा मत करो, यहाँ पर शहर के बड़े लोग और रिपोर्टर्स आए हुए हैं, मेरे साथ चुपचाप घर चलो, मैं तुम्हें सब कुछ समझाऊंगा। अब स्यूचेन एक माइक लेकर कहता है कि आज के लिए बस इतना ही, मैं इस सब की जांच करूँगा, जो भी दोषी होगा मैं उसे सजा दिलवाऊंगा। तभी वहाँ पर बैठा एक रिपोर्टर कहने लगता है कि इसकी क्या गारंटी है कि आप इस सब की इन्वेस्टिगेशन करेंगे और दोषी को सजा देंगे। स्यूचेन वहाँ से बिना कुछ बोले अपनी वाइफ को उठा के ले जाने लगता है। तभी वहाँ पर स्यूचेन को जैन ग्रुप के आदमी रोक लेते हैं और कहने लगते हैं कि अब जैन ग्रुप बहुत जल्दी ही नीचे गिर जाएगा तुम्हारी इन हरकतों के बाद। जो सुनकर स्यूचेन कहता है कि मैंने ही इस ग्रुप को अपने हाथों से खड़ा किया है और मैं इस ग्रुप को बचा सकता हूँ। तभी वहाँ पर जी भी आ जाती है और आकर अपनी सफाई देने लगती है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। स्यूचेन कहता है कि मैं इस सबको चेक कर लूँगा और कहता है कि मुझे अब अपनी वाइफ को हॉस्पिटल लेकर जाना है, मुझे रास्ता दो। और वो जैन को ले जाने लगता है, लेकिन जैन कहती है कि मुझे मत टच करो, मेरे पास इसके खिलाफ सबूत है। और वो स्क्रीन की तरफ इशारा करती है जिसमें जी का वीडियो आ रहा था, जहाँ पर वो पियानो के पास आती है। वहाँ पर खड़े लोग जी को पकड़ लेते हैं। जैन ग्रुप के मेंबर्स उसे भला बुरा कहने लगते हैं। जी कहती है कि क्या ये वीडियो आप पूरा नहीं देखोगे? आगे वीडियो में जी बिना कुछ करे वापस चली जाती है और अब जून वहाँ पर आता है जो पियानो में ब्लेड रखता है जिससे जैन के हाथ कट गए थे। जून कहने लगता है कि मैंने ये सब कुछ नहीं किया है, लेकिन स्यूचेन उसे किक करता है जिससे वो गिर जाता है और गार्ड उसे पकड़ कर ले जाते हैं। अब जी यहाँ पर याद करती है कि उसने कैसे जून से ये काम करवाया था। जहाँ पर जी एक क्लास में बैठी हुई थी, तभी वहाँ पर जून आता है। जी उसे उकसाकर पियानो में ब्लेड रखवा देती है, लेकिन जून को पता नहीं था कि ये पियानो जैन बजाने वाली है। अब यहाँ पर जी सबको कहती है कि क्या आप लोग वीडियो को आगे नहीं देखोगे। वीडियो आगे चलती है जिसमें जैन और मिस्टर जाओ एक रूम में रहते हैं, जो देखकर सबके होश ही उड़ जाते हैं। जैन कहने लगती है कि ये सच नहीं है, ये सब एआई का कमाल है। लेकिन यहाँ पर स्यूचेन जैन पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करता है और अपने लॉयर को कॉल करता है और कहता है कि डिवोर्स पेपर तैयार रखो। लेकिन लॉयर उसे एडवाइस देता है कि अगर आपने डिवोर्स लिया तो आपकी कंपनी के शेयर नीचे गिर जाएंगे, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। नेक्स्ट सीन में जी जिंगसी से बातें कर रही होती है, तभी वहाँ पर स्यूचेन आ जाता है और जी पर गुस्सा करने लगता है। उससे कहता है कि आखिर तुम्हारा मकसद क्या है, तुम हमसे क्या चाहती हो। जी बताती है कि मैं तो चाहती हूँ कि तुम्हारा और जैन का डिवोर्स हो जाए। जो देखकर जिंगसी कहने लगता है कि आप मेरे डेट को धमका रही हैं। स्यूचेन जी से पूछता है कि इससे तुम्हें क्या मिलेगा, ये मेरे और जैन के बीच की बात है, उम्मीद करता हूँ कि अब तुम कुछ नहीं करोगी। जी कहती है कि मैं तो बस चाहती हूँ कि तुम जैन से डिवोर्स ले लो। वो कहता है कि तुम्हें लगता है कि अगर तुम चाहती हो तो मैं डिवोर्स ले लूँगा तो तुम गलत सोचती हो। वो पूछती है कि क्या मतलब है तुम्हारा। स्यूचेन कहता है कि मैं जैन से डिवोर्स नहीं लूँगा और अब तुम्हें भी निकाल दिया गया है।
तभी वहाँ पर जैन भी आ जाती है और वो तीनों घर चले जाते हैं। एक सीन में स्यूचन घर पर बैठा हुआ था, तभी वहाँ पर जैन आती है और उससे कहने लगती है कि ये वीडियो असली नहीं था, इसमें जी की ज़रूर कोई चाल है। स्यूचन कहने लगता है कि अभी तक तो लॉयर को आ जाना चाहिए था, क्या तुम्हारे तक अभी तक डिवोर्स पेपर नहीं पहुंचाए गए हैं? जैन कहती कि मुझे पता है कि तुम जो कुछ भी कह रहे हो गुस्से में कह रहे हो, आखिरकार तुम मुझे डिवोर्स नहीं दे सकते हो, वरना कंपनी के स्टॉक नीचे गिर जाएंगे। वो कहता है कि कोई भी आदमी ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकता, तुम्हें तो शुक्र मनाना चाहिए कि मैं तुम्हें डिवोर्स नहीं दे रहा हूँ। जिंगसी को तो कितनी ज़्यादा शर्म आएगी कि उसे तुम्हारी जैसी मॉम मिली है। नेक्स्ट सीन में जी के पास एक आदमी आकर बैठता है जिसका नाम लिनफेंग होता है। वो उस पियानो वाले कॉम्पिटिशन के स्टेज पर भी था जो रिपोर्टर्स बनकर आया हुआ था। यहाँ पर वो दोनों आगे की प्लानिंग करने लगते हैं। लिनफेंग कहता है कि मैंने सोचा नहीं था कि स्यूचन जैन को डिवोर्स नहीं देगा। जी कहती है कि जब तक स्यूचन यहाँ पर है वो जैन को कुछ भी नहीं होने देगा। जी लिनफेंग से कहने लगती है कि तुमने मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प की है और वो वहाँ से चली जाती है। तभी लिनफेंग सोचता है कि मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, मैं तुम्हारे लिए किसी की जान भी ले सकता हूँ और अपनी जान दे भी सकता हूँ। नेक्स्ट सीन में जी स्यूचन की कंपनी के बाहर घूम रही होती है, तभी वहाँ पर स्यूचन आ जाता है जिसे देखकर वो साइड हो जाती है। स्यूचन अपने गार्ड्स को वहाँ से भेज देता है। तभी वहाँ पर एक गाड़ी आती है जिसमें से दो आदमी निकलकर जी को किडनैप कर लेते हैं। वो लोग गाड़ी में से अपने बॉस को कॉल करते हैं जिसकी आवाज़ सुनकर जी को पता चल जाता है कि ये तो जैन है। जैन उन लोगों से कहती है कि तुम लोग जी को समंदर में फेंक देना, लेकिन वो लोग ऐसा नहीं करते हैं। इतने में जी पीछे से अपने हाथ खोल लेती है और ड्राइवर की गर्दन पर चाकू रख देती है, जिससे ड्राइवर गाड़ी को तेज चलाने लगता है और एक गाड़ी से उन लोगों का एक्सीडेंट हो जाता है। और जिस गाड़ी से उनका एक्सीडेंट होता है एक्चुअल में वो गाड़ी लिनफेंग की होती है, जिसमें पीछे से स्यूचेन रहता है, क्योंकि लिनफेंग ने स्यूचेन को किडनैप कर लिया होता है। फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि लिनफेंग ने कैसे किडनैप किया था। एक्चुअल में उसने टक्कर मारकर उसे अपने गाड़ी में डाल लिया था और उसे लेकर जा रहा होता है। जिस गाड़ी में जी होती है ना, उसका ड्राइवर आकर लिनफेंग से माफ़ी मांगने लगता है, लेकिन इतने में ही जी गाड़ी की खिड़की खोलकर हेल्प के लिए आवाज़ लगाने लगती है, लेकिन कोई सुनता नहीं है और वो दोनों अपनी अपनी गाड़ियों में बैठकर चले जाते हैं। नेक्स्ट सीन में जी एक सोफे पर बेहोश पड़ी होती है, तभी वहाँ पर जैन आ जाती है और वो ड्राइवर को तमाचा लगा देती है और कहती है कि मैंने तुमसे नहीं कहा था कि इसे समुद्र में फेंक देना। इधर स्यूचन भी एक सोफे पर बेहोश पड़ा था और लिनफेंग भी वहीं पर रहता है। तभी लिनफेंग के अंकल वहां पर आ जाते हैं। अंकल उसे कहने लगते हैं कि तुमने ये क्या किया, ये कोई नॉर्मल इंसान नहीं है, तुम पागल हो क्या, मरना चाहते हो? लिनफेंग कहता है कि मैं जी के लिए कुछ भी कर सकता हूँ, वैसे भी मेरी लाइफ उसी की है, उसी ने मेरी जान बचाई थी। वो दोनों झगड़ा करने लगते हैं। इधर जी को होश आ जाता है, तभी वो दोनों किडनैपर जी को पकड़ लेते हैं। यहाँ पर जी होश में आने के बाद अजीब अजीब बातें करने लगती हैं। जैन कहती है कि इसको क्या हुआ है। वो लोग बताते हैं कि यहाँ पर आने से पहले इसके सर पर इधर उधर गाड़ी में कई बार लगी है, जिसकी वजह से शायद ये ऐसा बिहेव कर रही है, लेकिन एक्चुअल में जी पागल होने की एक्टिंग कर रही थी। जैन वहाँ से चली जाती है तो जी सीरियस हो जाती है और वो अपना फ़ोन निकालती है। इधर बाहर जैन उन दोनों से बात कर रही होती है और कहती है कि तुम दोनों जाकर इसे समुद्र में फेंक दो, तुम मेरे लिए इसे मार दो।
और वो वापस से जी को देखने लगती है। उसके सामने जी अभी भी पागलों जैसी एक्टिंग कर रही होती है। जिसके बाद जी मोबाइल लेकर वहाँ पर नेटवर्क ढूंढ रही होती है। तभी ड्राइवर को देखकर वो एक रूम में चली जाती है। तभी वहाँ पर शिवचैन को बेहोश देखती है और सोचने लगती है कि ये यहाँ पर कैसे आया और ये बेहोश और घायल क्यों है। अब शिवचैन को भी होश आता है और वो उठकर बैठ जाता है और वह उसे एक्सीडेंट के बारे में सोचने लगता है। वो सोचता है कि वो आदमी जिसने मुझे मारा था, मुझे लगता है कि मैंने उसे पहले कहीं देखा है। और उसे वो स्टेज वाली बात याद आती है जहाँ पर लिनफेंग रिपोर्टर बनकर आया था। तो शिवचन समझ जाता है कि ज़रूर इस सबका सी से लेना देना है। शिवचन अपना मोबाइल निकालता है लेकिन उसे वहाँ पर नेटवर्क नहीं मिल रहा होता है। तभी वहाँ पर कोई आ जाता है तो शिवचन फिर से बेहोश होने का नाटक करने लगता है। जी भी उसी रूम में होती है और वो डोर के पीछे छुप जाती है। अब दो आदमी अंदर आते हैं, वो शिवचन को उठाकर किसी और रूम में ले जाते हैं। जी सोच रही होती है कि क्या इसे किसी ने सच में किडनैप कर लिया है, तो फिर मुझे अभी यहाँ से नहीं जाना चाहिए। नेक्स्ट सीन में ड्राइवर जी को परेशान कर रहे होते हैं, तभी वहाँ पर जैन आ जाती है और कहने लगती है कि इसे ऐसे ही दो तीन दिन तक परेशान करो, इसे मौत से भी बदतर ज़िंदगी मिलनी चाहिए। क्योंकि जैन को एक्चुअल में पता नहीं होता है कि जी तो बस पागल होने की एक्टिंग कर रही है। अब इधर कुछ आदमी जी को परेशान कर रहे होते हैं, उसके मुंह पर केक लगा देते हैं और उस केक में कांच के टुकड़े होते हैं जिससे उसके हाथ में कांच लग जाता है। फिर उसकी वीडियो बनाने लगते हैं। ये सब कुछ जैन बाहर से देख रही होती है, देन वहाँ से चली जाती है। देन वो दोनों आदमी आपस में बातें करने लगते हैं कि हम लोग इतने कम पैसे के लिए इतना खतरनाक काम क्यों करें, और वो दोनों भी वहाँ से चले जाते हैं। इधर शिवचन ऊपर रूम में आ रहा होता है, तभी जैन भी वहाँ से निकलती है लेकिन शिवचन को देख नहीं पाती है। इधर जी उनके ऊपर कांच का ग्लास फेंक कर वहाँ से भागने लगती है और वहाँ पर शिवचन भी आ जाता है और शिवचन की उन लोगों के साथ फाइट होने लगती है। शिवचन जी को अपने साथ बाहर निकाल कर उन लोगों को रूम में बंद कर देता है और वो जी से पूछता है कि तुम्हारा ये हाल कैसे हुआ है। जी यहाँ पर भी पागलों की एक्टिंग करते हुए उसे बताने लगती है कि ये बहुत ही सुंदर सिस्टर थी जिसने मुझे कहा कि मैं यहाँ पर रहूँ, उसी ने इन लोगों को मेरे साथ बदतमीजी करने के लिए कहा। शिवचन उस लड़की का नाम पूछता है तो जी बताती है कि उसका नाम जैन है, क्योंकि अभी भी जी पागल होने की एक्टिंग कर रही होती है। इधर लिनफेंग को दिखाया जाता है जिसे पता चलता है कि शिवचन वहाँ से भाग गया है और इधर जैन को भी पता चल जाता है कि जी भाग गई है। वो दोनों ही उन दोनों को ढूंढने लगते हैं। तभी वहाँ पर कुछ आदमी आते हैं उन लोगों को ढूंढने के लिए, लेकिन उनके आने से पहले ही शिवचन और जी ने अपना गेटअप चेंज कर लिया होता है जिसे वो लोग उन्हें पहचान नहीं पाते हैं और वो आदमी उस रूम से चले जाते हैं। यहाँ पर जी शिवचन को भाई कह रही होती है तो वो कहता है कि क्या तुम अपने भाई की बात नहीं सुनोगी, मैं तुम्हें बाहर लेकर जाऊंगा। लेकिन वो लोग जैसे ही बाहर जाते हैं तो यहाँ पर लिनफेंग उन्हें देख लेता है और कहता है कि इनका पीछा करो, तो वो लोग वहाँ से भागने लगते हैं। इधर जैन भी शिवचन को देख लेती है और वो लोग उन दोनों को पकड़ लेते हैं। लिनफेंग जी से कहने लगता है कि तुम इसके साथ क्यों हो, तुमने मुझे धोखा दिया है। लिनफेंग को पता नहीं होता कि जी पागल होने का नाटक कर रही है। तभी शिवचन कहता है कि लिनफेंग को पकड़ लो और लिनफेंग के पीछे खड़े हुए आदमी लिनफेंग को ही पकड़ लेते हैं। तभी वहाँ पर उसके अंकल आ जाते हैं और शिवचन से कहने लगते हैं कि प्लीज़ ऐसा मत करो। वो शिवचन से माफ़ी मांगने लगते हैं और कहते हैं कि आज के बाद ये आपको परेशान नहीं करेगा, वो जो भी करना है मेरे साथ कीजिए। लिनफेंग तो अभी छोटा बच्चा है। इतने में जी स्यूचन के गले पर चाकू रख देती है और कहती है कि इन लोगों को जाने दो और मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम इस बारे में कोई भी इन्वेस्टिगेशन नहीं करोगे। स्यूचन कहने लगता है कि अभी तक ऐसा कोई आदमी पैदा नहीं हुआ है जो स्यूचन को धमकी दे सके। अगर तुम्हें मारना है तो मार दो। इतने में ही जी कहने लगती है कि मैं तो बस मजाक कर रही थी। अब यहाँ पर जी बी चेन के बारे में बताने लगती है कि उसने मुझे मारने की कोशिश की थी, अपने बंदों को उसने मुझे समुद्र में फेंकने के लिए कहा था और कहने लगती है कि क्या अब भी तुम कोई डिसीजन नहीं लोगे। नेक्स्ट सीन में हम जी और लिनफेंग को देखते हैं। लिनफेंग उससे पूछता है कि आगे का क्या प्लान है। जी उसे जिंगसी का टूथब्रश दिखाती है। लिनफेंग कहता है कि इसका क्या करना है। वो कहती है कि मुझे एक बात पता चली है, जिंगसी को आम से एलर्जी है लेकिन स्यूचन को आम से कोई भी एलर्जी नहीं है। मुझे शक है कि जिंगसी स्यूचन का बेटा नहीं है और हमें इस बारे में पता लगाना होगा। अगर ये बात सच निकली तो इन लोगों का डाइवोर्स होना पक्का है और फिर जैन को बर्बाद होने से कोई नहीं रोक सकता है। नेक्स्ट सीन में जी एक मास्क पहनकर स्यूचन के ऑफिस में आ जाती है और उसकी सीट पर आकर उसके बाल ढूंढने लगती है डीएनए टेस्ट के लिए। तभी वहाँ पर स्यूचन आ जाता है और अपनी सीट पर आकर बैठ जाता है और जी उसे देखकर सफाई करने लगती है। स्यूचन उसे पकड़ लेता है और कहने लगता है कि मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है, तुम लियांग की वाइफ हो। जो सुनकर जी तो हैरान हो जाती है। फिर कहने लगती है कि वैसे जब तुम्हें सब कुछ पता है तो क्या तुम मेरी एक बार हेल्प नहीं कर सकते? तो फिर मेरे जीने का कोई मतलब नहीं है। और वो जाकर एक खिड़की से कूदने लगती है। तभी स्यूचन जाकर उसे पकड़ लेता है और कहता है कि मुझे पागल बनाना बंद करो, मुझे सिड्यूस करना भी तुम्हारे प्लान का ही हिस्सा था ना। और वो जी को कहता है कि अगर मैंने जैन को डिवोर्स दे दिया तो मेरी कंपनी बर्बाद हो जाएगी क्योंकि उसके पास एटी परसेंट शेयर है। फिर कहने लगता है कि वैसे अगर मैं जैन को डिवोर्स दे दूंगा तो क्या तुम जिंगसी की मॉम बनोगी? जो सुनकर वो तो हैरान हो जाती है। सीन चेंज होता है जहाँ पर हम देखते हैं कि जैन कुछ ढूंढ रही होती है, तभी उसको एक फाइल मिलती है। उस फाइल में उसके खिलाफ सारे एविडेंस होते हैं, जिससे जैन को पता चल जाता है कि स्यूचन उसके अगेंस्ट इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। जिसके बाद वो मिस्टर जाओ को कॉल करके बताती है कि स्यूचन को जल्द ही लियांग के मैटर के बारे में भी सब कुछ पता चल जाएगा, उससे पहले ही हम दोनों को मिलकर कुछ करना होगा, जिसके बदले मैं तुम्हें कंपनी के कुछ शेयर्स दूंगी। इधर हम फिर से जी और स्यूचन को देखते हैं, जहाँ पर जी कहती है कि डिवोर्स के बाद तुम मुझसे ही शादी क्यों करना चाहते हो। स्यूचन कहता है क्योंकि जिंगसी तुम्हें बहुत पसंद करता है। पूछने लगती है कि आगे की क्या प्लानिंग है। वो कहता है कि मैं चाहता हूँ कि जैन घर छोड़कर चली जाए। जी कहती है कि ये आसान नहीं है और उसको आधी प्रॉपर्टी भी तो मिल जाएगी। स्यूचन कहता है कि मुझे पता है कि तुमने फेक आईडी से स्टॉक खरीदे हैं और कंपनी के शेयर काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर कर दिए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तुम्हारी पूरी हेल्प करूँगा। वो बताता है कि इसी वजह से जैन के सभी स्टॉक्स एक महीने के अंदर ही बर्बाद हो गए हैं। और रही मेरी प्रॉपर्टी की बात, तो उसमें से हाफ प्रॉपर्टी जैन को मिल भी जाती है तो मुझे कोई अफसोस नहीं होगा, क्योंकि बहुत साल तक वो मेरे साथ रही है और उसने जिंगसी को भी जन्म दिया है। उसे पूरी लाइफ खाने पीने के लिए कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए। जी कहने लगती है कि वैसे मेरी भी एक कंडीशन है, मैं तुम्हारी असिस्टेंट बनना चाहती हूँ।
सुचन उसके साथ मान लेता है और कहता है कि जिंगसी का बर्थडे आ रहा है, उसके फ़ंक्शन से पहले तुम कुछ भी गड़बड़ मत करना। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जी जैन के खाते के सारे पैसे अपने फेक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लेती हैं, जिस बात से जैन तो काफ़ी परेशान हो जाती है और वो सोचती है कि कोई नहीं, जिंगसी के बर्थडे फ़ंक्शन में थोड़ा झगड़ा करना होगा और फिर कुछ फंड और हाफ़ प्रॉपर्टी आसानी से मिल जाएगी। नेक्स्ट सीन में स्यूचन का असिस्टेंट सोच रहा होता है कि जी को मेरा काम क्यों दे रहे हैं, कहीं मेरी जॉब खतरे में तो नहीं है। स्यूचन अपना कोट उतार कर एक मीटिंग में जाने लगता है तो जी जल्दी से उसका कोट ले लेती है और कहती है कि अब से ये मेरा काम है। जिसके बाद जी कोट पर उसके हेयर ढूँढने लगती है, लेकिन उसे उस पर कोई भी हेयर नहीं मिलता तो वो सोचने लगती है कि ये कैसा आदमी है, इसके बाल है या फिर इसने विग लगाया है। लेकिन तभी उसको सोफा पर एक हेयर मिल जाता है, लेकिन उसे अभी भी और बाल चाहिए होते हैं। वो सोचने लगती है कि सुचन, तुम्हें लगता है कि मैं रिवेंज में सिर्फ़ इतना चाहती हूँ कि तुम जैन को डिवोर्स दे दो और जैन अपनी लाइफ आराम से जिए, ऐसा मैं कभी नहीं होने दूँगी। जिंगसी का बर्थडे ही मेरे पास लास्ट मौका है। नेक्स्ट सीन में जी सुचन की कार में बैठी होती है। वो कहता है कि तुम कार में क्या कर रही हो? जी कहती है कि मैं तुम्हारी असिस्टेंट हूँ तो चौबीस घंटे तुम्हारे साथ ही रहूँगी, जिसे सुचन अपने असिस्टेंट को जॉब छोड़ देने के लिए कहता है। असिस्टेंट तो गाली देते हुए वहाँ से चला जाता है। सुचन जी से कहने लगता है कि बर्थडे फ़ंक्शन से पहले मेरी वाइफ के सामने मत आना। जी कहती है कि मैं तुम्हारी होने वाली वाइफ हूँ तो मैं क्यों छुपूँ। जिसके बाद वो दोनों घर पहुँचते हैं, जहाँ पर जिंगसी जी को टीचर कह के बुलाता है और कहता है कि मुझे आपकी बहुत ज़्यादा याद आती है। सुचन जिंगसी से कहने लगता है कि अब से तुम इन्हें टीचर मत कहना, इनको आंटी कहना। देन जिंगसी जी के साथ खेलने के लिए वहाँ से चला जाता है, जिसके बाद नाइट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सुचन बात ले रहा होता है। देन जी उसके टूटे हुए बाल उठाने के लिए वॉशरूम के अंदर चली जाती है। हेयर लेने के बाद जैसे ही वो वहाँ से जाने लगती है तो सुशन वहाँ पर आ जाता है। वो जी को वहाँ पर देखकर पूछने लगता है कि तुम मेरे वॉशरूम में क्या कर रही हो। जी कहती है कि सवाल जवाब ना करो, अब से ये मेरा घर भी है, मैं कहीं भी जाऊँ, और वैसे भी तुम मेरे फियांसी हो तो मैं तुम्हारी कैपेबिलिटी चेक करने आई थी। सुचन कहने लगता है कि क्या तुमने चेक कर लिया है, कैसा है? वो कहती है कि इतना भी बुरा नहीं है और वहाँ से जाने लगती है, लेकिन सुचन तो उसे उठाकर रूम में ले आता है अपनी कैपेबिलिटी दिखाने के लिए और उसके करीब जाने लगता है। लेकिन जी ये बोलकर मना कर देती है कि अभी हमारी शादी नहीं हुई है। तभी वहाँ पर जिंगसी आ जाता है और कहने लगता है कि टीचर आप मेरे डैड के रूम में क्या कर रहे हैं? तो वो लोग बहाना मार देते हैं कि हम काम की बात कर रहे थे। यहाँ पर जिंगसी उन दोनों के साथ सोने के लिए कहने लगता है और वो लोग जिंगसी को लेकर सो जाते हैं। जिंगसी के सो जाने के बाद सुचन कहता है कि बस जिंगसी का बर्थडे ठीक से हो जाए, बस मैं यही चाहता हूँ। नेक्स्ट मॉर्निंग जब जिंगसी सो रहा होता है तो जी उससे कहती है कि सॉरी बेटा, मैं तुम्हारे बर्थडे वाले दिन अपने हस्बैंड और अपने बच्चों की मौत का बदला लूँगी। इस पल का मैंने कई सालों से वेट किया है, मैं इस मौके को हाथ से नहीं जाने दे सकती। नेक्स्ट दिन पार्टी का दिखाया जाता है जहाँ पर कुछ लड़कियाँ सूचन और जैन को देखकर कहने लगती है कि इनकी जोड़ी तो काफ़ी अच्छी है, लेकिन सूचन के बिना जैन कुछ भी नहीं है। वैसे बर्थडे में सभी बड़े बड़े लोग बुलाए गए हैं। तभी जिंगसी अपने डैड से पूछने लगता है कि टीचर जी क्यों नहीं आई है। तभी वहाँ पर जी आ जाती है। सुचन कहने लगता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, कुछ भी यहाँ पर गड़बड़ मत करना। कहने लगती है कि मैं तो बस बर्थडे विश करने के लिए आई हूँ और अपनी पुरानी फ्रेंड से मिलने है। और वो जैन को एक बॉक्स देती है जिसमें कि एक लॉकेट और एक लेटर होता है जिसमें लिखा होता है कि मैं लियांग की वाइफ हूँ।
जो देखकर जैन पास का सीन याद करती है, जहाँ पर वो लियांग की असिस्टेंट होती है और उसे सीड्यूस करने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन लियांग उस पर गुस्सा करने लगता है और उसे जॉब से ही निकाल देता है। तभी वहाँ पर जी आती है अपने हस्बैंड से मिलने के लिए। लियांग अपनी वाइफ के साथ काफ़ी अच्छा था। जी उससे पूछने लगती है कि बाहर वो लड़की कौन थी। लियांग कहता है कि वो बहुत ही एरोगेंट लड़की है, जो सुनकर जैन को तो काफ़ी गुस्सा आता है। अब प्रेजेंट में जी जैन से कहने लगती है कि तुम्हारी वजह से मेरे बच्चे डेड पैदा हुए थे और तुम्हारी वजह से मेरे हस्बैंड ने अपनी जान ले ली, मैं तुम्हें छोड़ने वाली नहीं हूँ। तभी उनके बीच में सुशन आकर कहता है कि यहाँ पर तमाशा खड़ा मत करो। जी कहती है कि तुम इतना भड़क क्यों रहे हो, मैं तो बस अपनी ओल्ड फ्रेंड से मिलने के लिए आई हूँ। जैन कहने लगती है कि सभी लोग देख रहे हैं, चलो केक कटिंग करते हैं। लेकिन जैसे ही जिंगसी केक कट करता है तो उसमें खून से सना एक क्लोथ रखा हुआ होता है, जिसके बाद जी सभी को अपनी स्टोरी बताने लगती है कि उसकी लाइफ बहुत अच्छी चल रही थी, उसका हस्बैंड उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता था, लेकिन जब जैन उसके हस्बैंड की लाइफ में आती है तो उसका हस्बैंड बिल्डिंग से कूद कर जान दे देता है, क्योंकि जैन ने उसके हस्बैंड के सारे असेट्स अपने नाम पर ट्रांसफ़र कर लिए थे। स्यूचन कहने लगता है कि मेरी वाइफ पर झूठे ब्लेम मत लगाओ। तो यहाँ पर उसके हस्बैंड की कंपनी में जैन ने जो फ्रॉड किया था उसके प्रूफ दिखाती है। जैन कहने लगती है कि तुम्हारा हस्बैंड बिल्डिंग से कूद कर मरा तो इसमें मेरी क्या गलती, तुम्हारा हस्बैंड ही पागल था और उसी ने सारे असेट मेरे नाम किए थे। मैं तो अपने हस्बैंड और बच्चे के साथ काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ और बेटर होगा कि तुम मुझसे माफ़ी मांग लो। तभी वहाँ पर मौजूद एक पुलिस का सीनियर अफसर जी से कहने लगता है कि तुम्हारे पास कोई प्रूफ नहीं है कि तुम्हारे हस्बैंड की मौत जैन की वजह से हुई है, इसलिए तुम मेरे तीन तक गिनने से पहले जैन से माफ़ी मांगो। लेकिन यहाँ पर जी जिंगसी से माफ़ी मांगती है, देन वो सभी को डीएनए रिपोर्ट दिखाती है। जैसे स्यूचन को ये पता चल जाता है कि जिंगसी उसका बेटा नहीं है, जो जानकर स्यूचन को तो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है और वो तुरंत ही जैन को डिवोर्स देने के लिए कहता है और पुलिस से भी कहने लगता है कि अब तक जितने भी जैन पर इल्ज़ाम लगे हुए हैं वो सब कुछ सही है, तुम इसे सजा दिलवाओ। एक्चुअल में वो जैन को सिर्फ इसलिए सपोर्ट कर रहा था क्योंकि वो जिंगसी से बहुत ज़्यादा प्यार करता था और अभी भी वो जिंगसी का साथ नहीं छोड़ता है। यहाँ पर पुलिस जैन को लेकर जाने लगती है, तभी जी उससे पूछने लगती है कि जिंगसी किसका बेटा है। जैन कहने लगती है कि वो तो तुम कभी पता नहीं लगा पाओगी, हो सकता है वो तुम्हारे हस्बैंड का बेटा हो। तुमने भी तो मेरे हस्बैंड स्यूचन को सीड्यूस कर लिया ना, तो तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारा हस्बैंड इतना ज़्यादा लॉयल था? सारे मैन एक जैसे होते हैं, ये सब कुछ बोलकर वो चली जाती है, लेकिन ये नहीं बताती कि जिंगसी किसका बेटा है। लेकिन यहाँ पर जी को तो अपने हस्बैंड पर पूरा भरोसा था। एक सीन में वो अपने हस्बैंड के ग्रेव पर पहुंचती है और कहने लगती है कि मैंने फाइनली तुम्हारा बदला ले लिया, उस इंसान को सजा मिल गई जिसकी वजह से तुम्हारी जान गई थी। और वो काफ़ी ज़्यादा रोने लगती हैं। जिंगसी और स्यूचन भी उसे दूर से देख रहे होते हैं। और यहीं पर ये ड्रामा एंड होता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.